इस साइंस फिक्शन कहानी की शुरुआत 2040 से होती है, जब इंसान टेक्नोलॉजी में काफी आगे बढ़ चुके थे। हम इंसानों ने तो लगातार विज्ञान में तरक्की करके ऐसे ऐसे स्पेसशिप बना लिए थे जो सिर्फ मून पर नहीं बल्कि सौर मंडल के अलग अलग प्लेनेट पर आसानी से जा सकते थे। अब हमें अंतरिक्ष की गहराइयों में इवेंट होराइजन नाम का एक स्पेसक्राफ्ट दिखाई देता है। ये स्पेसक्राफ्ट अब तक इंसानों का सबसे एडवांस स्पेसक्राफ्ट था, क्योंकि इस स्पेसक्राफ्ट के अंदर ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद होती है जो अपने अंदर से वॉर्म होल क्रिएट करती थी और उसी वॉर्म होल के अंदर जाने के बाद ये स्पेसशिप कई सालों का सफर कुछ ही मिनटों में तय कर लेती थी। लेकिन जब एक बार इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट में मौजूद सारे क्रू मेंबर्स नेपच्यून प्लैनेट की ओर पहुंचते हैं, तभी अचानक कुछ गड़बड़ी होने के कारण उनका कॉन्टैक्ट अर्थ पर मौजूद स्पेस स्टेशन से खत्म हो गया था और उसी दिन से इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट का कनेक्शन वापस कभी हुआ ही नहीं। एस्ट्रोनॉट्स कई सालों तक इवेंट होराइजन को ढूंढते रहे, लेकिन इवेंट होराइजन स्पेसशिप मानो कहीं गायब ही हो गया था। अब यहाँ पूरे सात साल बीत जाते हैं, तभी हमें अचानक नेपच्यून प्लेनेट के पास ही इवेंट होराइजन दिखाई देता है, जो अचानक से अपीयर हो गया था। किसी को नहीं आइडिया होता कि आखिर ये स्पेसशिप इतने सालों तक कैसे गायब थी और कैसे वापस आ गई। हमें उस मिस्टीरियस इवेंट होराइजन स्पेसशिप के अंदर का एक सीन दिखाया जाता है, जिसके अंदर एस्ट्रोनॉट की हालत काफी खराब थी और वो अजीब तरीके से चिल्लाने लगे थे। जिसके बाद ये सीन यहीं पर कट होकर विलियम नाम की एक वैज्ञानिक के पास लेकर जाया जाता है। दरअसल विलियम ही वो वैज्ञानिक और एस्ट्रोनॉट था जिसने की इवेंट होराइजन स्पेसशिप को बनाया होता है। विलियम ने इस प्रोजेक्ट में अपने कई साल लगा दिए थे। इन्हीं चीजों की वजह से वो अपनी वाइफ और घर वालों को टाइम नहीं दे पाता। विलियम कुछ दिनों से बहुत ही ज्यादा दुखी होता है क्योंकि उसकी वाइफ अब नहीं रही और अब विलियम हमेशा यही सोचता रहेगा कि उसकी वाइफ उसी की वजह से मर गई। विलियम की हालत इतनी ज्यादा खराब हो चुकी थी कि उसे अपनी मरी हुई वाइफ के विजन्स आते थे, पर यह सारी चीजें विलियम के आंखों का धोखा होता है। अब हमें यहाँ पता चला कि एस्ट्रोनॉट्स की एक टीम इवेंट होराइजन स्पेसशिप के अंदर जाकर जांच करने जा रही है। तभी विलियम कैप्टन के पास आकर ये रिक्वेस्ट करता है कि उसे भी इस मिशन में शामिल होने का मौका दिया जाए, क्योंकि इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट उसी ने डिजाइन किया था और विलियम उनकी कुछ मदद भी कर सकता है। इस वजह से कैप्टन विलियम को भी अपनी पूरी टीम में शामिल कर लेते हैं। अब ये सफर काफी ज्यादा लंबा होने वाला था, इसीलिए विलियम के साथ साथ सारे एस्ट्रोनॉट्स को एक स्लीपिंग चैम्बर में डाल दिया जाता है। ये चैम्बर एक हाइबरनेशन की तरह था जिसके अंदर मौजूद इंसान की उम्र बढ़ती ही नहीं और उसे खाने पीने की भी जरूरत नहीं पड़ती। वो लोग अपने अपने चैम्बर में बैठकर नेपच्यून प्लैनेट की तरफ निकल पड़ते हैं। पर अब बीच रास्ते में ही विलियम को बहुत ही खतरनाक सपना आता है, जिसमें कि वो अपनी मरी हुई वाइफ की बॉडी को देख रहा था जो किसी शैतान के कंट्रोल में थी। विलियम को ये डरावना सपना देखने के बाद उसकी हालत काफी खराब हो चुकी थी, इसीलिए वो चैम्बर से पहले ही बाहर निकल जाता है। अब विलियम के साथ साथ बाकी एस्ट्रोनॉट्स भी निकल चुके थे क्योंकि वो अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचने वाले होते हैं। यहाँ पर डॉक्टर विलियम टीम के सारे एस्ट्रोनॉट्स को अपने इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट के बारे में कुछ बता रहे थे। विलियम ने बताया कि इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट जो सात साल पहले गायब हो चुका था, वो तभी भी एक एक्सपेरिमेंटल फेज में था।
जिसके पास टेक्नोलॉजी थी कि वो वॉर्म होल क्रिएट करके उसके अंदर जाकर ट्रेवल कर सकता था। यानी कि कई सालों की दूरी कुछ ही सेकंड्स में तय की जा सकती थी। इसीलिए सात साल पहले event horizon spacecraft Neptune planet के पास जाकर वो वॉर्म होल क्रिएट कर देता है। पर वॉर्म होल के अंदर जाने के बाद स्पेसशिप का नामो निशान मिट गया और वो कभी बाहर ही नहीं आई। लेकिन अब वो event horizon spacecraft Neptune planet के पास वापस आ चुका है। इसी बात का पता लगाने के लिए उनकी पूरी टीम इवेंट होराइजन के पास जा रही थी। पर यहाँ बाकी एस्ट्रोनॉट्स को विलियम बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि विलियम को ऐसा लगता था कि वो इस पूरे स्पेसक्राफ्ट का कैप्टन है और सभी को उसी की बात माननी पड़ेगी। अब यहाँ कुछ ही घंटों के अंदर ही अंदर जैसे ही वो रास्ते में थे, तभी उन्हें इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट से एक रेडियो सिग्नल मिलता है, जिसे सुनकर वो सब काफ़ी ज़्यादा शॉक हो गए थे, क्योंकि उस रेडियो सिग्नल में किसी की लगातार चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी। इस आवाज़ का रशियन में मतलब था कि तुम मुझे मुक्ति दे दो। इस मैसेज ने तो एस्ट्रोनॉट के साथ साथ विलियम को भी सोच में डाल दिया था। और अब वो सारे लोग इवेंट होराइजन के अंदर जाने लगते हैं। और अब ये बातों का पता लगाने के लिए सारे एस्ट्रोनॉट्स इवेंट होराइजन से कनेक्ट होने लग जाते हैं। इसके लिए उन्हें अपने स्पेसक्राफ्ट के चैम्बर को इवेंट होराइजन से जोड़ना पड़ेगा, जो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम था। पर बहुत कोशिश करने के बाद भी वो सब पूरी तरीके से स्पेसशिप में कनेक्ट नहीं हो पाते। इसीलिए अब जस्टिन, एलेक्सा और पीटर जैसे कुछ एस्ट्रोनॉट्स ने डिसाइड किया कि वो इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट में जाकर चेक करेंगे। वो सब अपना स्पेस सूट पहनकर अंदर चले जाते हैं। विलियम ने सारे एस्ट्रोनॉट्स को पहले ही बताया था कि इवेंट होराइजन में दो कंपार्टमेंट हैं। कंपार्टमेंट के एकदम बीचों बीच बहुत सारे बॉम्ब लगे हुए हैं, जिससे कि अगर एक कंपार्टमेंट को बुरी तरीके से डैमेज हो जाए तो उस बॉम्ब को एक्टिवेट करके दूसरे कंपार्टमेंट को अलग किया जा सकता था। अब कैप्टन के साथ साथ जब वो सारे लोग इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट में इंटर होते हैं, तब उन्हें चारों तरफ़ एकदम सुनसान माहौल दिखाई देता है। ऐसा लग रहा था कि वो कोई स्पेसशिप नहीं, बल्कि शमशान घाट हो, क्योंकि जगह जगह पर खून की बूंदें पड़ी हुई थी। अब इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट काफ़ी बड़ा होने के कारण सभी लोग अलग अलग होकर ढूँढने लग जाते हैं। यहाँ पीटर जब आगे बढ़ रहा था, तब वो एक ऐसी जगह पर पहुँचता है, जिसके चारों तरफ़ नुकीले ब्लेड्स लगे हुए थे। वहीं एलेक्सा जब दीवार पर देखती है, तब उसे एक डेड बॉडी दिखाई दी थी, जो इवेंट होराइजन के एस्ट्रोनॉट की हो सकती है। जब एलेक्सा ने उस एस्ट्रोनॉट की बॉडी को देखा, तब ऐसा पता चल रहा था कि उसके शरीर पर किसी खतरनाक जानवर ने हमला किया है। वहीं दूसरी तरफ़ जस्टिन चलते चलते एक पावर कोर की तरफ़ आ गया था। ये इसी पावर कोर का यूज़ करके स्पेसशिप वॉर्म होल क्रिएट करती थी, जिसके अंदर बेशुमार पावर्स जनरेट करने की एबिलिटी होती है। यहाँ जस्टिन को लग रहा था कि सारी चीज़ें नॉर्मल हैं, पर तभी अचानक वो पावर कोर अपने आप ही चालू हो जाता है, जिसके बीचों बीच में से एक अजीब तरीके की रोशनी निकल रही थी। जस्टिन इस बारे में पता करने के लिए जैसे ही पावर कोर के बीच में हाथ लगाता है, तभी एक ब्लैक कलर की एंटिटी वहाँ पर मौजूद हो जाती है, जिसने देखते ही देखते जस्टिन को अपने अंदर खींच लिया था। इसी वजह से पावर कोर के अंदर से एक ऐसी रेडिएशन निकलती है, जो सामने आने वाले किसी भी चीज़ को चकनाचूर कर दे रही थी। और अब इसी झटके की वजह से इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट का मेन शिप से कनेक्शन टूट जाता है। यानी कि कैप्टन और उसके बाकी लोग इसी इवेंट होराइजन पर फंस चुके थे।
विलियम और उसके कुछ साथी जो कि दूसरे स्पेसशिप पर होते हैं, उन्होंने कैप्टन को बताया कि इवेंट होराइजन पर सिर्फ कुछ ही घंटों के लिए ऑक्सीजन मौजूद है, इसीलिए उन्हें जल्द से जल्द अपना रिसर्च कंप्लीट करके इवेंट होराइजन से निकलना पड़ेगा। कैप्टन तो सबसे पहले जाकर रस्सी की मदद से जस्टिन को उस पावर कोर में से बाहर निकालते हैं। जस्टिन तो पूरी तरीके से बेहोश हो गया था। पता नहीं ऐसी कौन सी चीज अंदर मौजूद है जिसने कि जस्टिन को अंदर खींचा। फिलहाल अभी के लिए ये एक टॉप सीक्रेट है। पर अब यहाँ बाकी एस्ट्रोनॉट के साथ कुछ अजीब तरीके की घटनाएं होने लगी थी। उस ब्लैक स्पीयर यानी कि पावर कोर के एक्टिवेट होने के बाद कुछ रेडिएशंस की वजह से एलेक्सा को उसके बीमार बेटे के विजन्स आते हैं। एलेक्सा तो ये सारी चीजें देखकर एकदम शॉक रह गई थी, क्योंकि जिस समय एलेक्सा को अपने बेटे के पास रहना चाहिए था वो उसे छोड़कर यहाँ इस मिशन में आ गई। कैप्टन को भी हेलुसिनेशन होते हैं अपने बहुत पहले मरे हुए एक साथी की, जिसे कि वो तबाही होने से पहले बचा ना सकें। कैप्टन भी कुछ नहीं समझ पाते कि उनके साथ हो क्या रहा है। यहाँ जस्टिन जो कि पूरी तरीके से बेहोश था, वो अचानक से उठकर ये कहने लगता है कि डार्क अब आने वाला है। अब हमें विलियम और बचे हुए एस्ट्रोनॉट दिखाए जाते हैं जो कि इवेंट होराइजन पर आ चुके थे। वो सबसे पहले इवेंट होराइजन के सारे फुटेजेस चेक करते हैं, जिसके अंदर यहाँ काम करने वाले सारे एस्ट्रोनॉट्स की इमेजेस मौजूद थीं। पर कुछ ही देर बाद अचानक से वो फुटेजेस ब्लर होना स्टार्ट हो जाती हैं और बाकी एस्ट्रोनॉट्स को उन सभी के चिल्लाने की आवाज सुनाई दे रही थी। पर असल में वहाँ पर क्या हुआ इसका अंदाजा लगाना मुश्किल है। विलियम भी जब कुछ टेक्निकल इश्यू को सॉल्व करने जाता है तब उसे अपनी मरी हुई वाइफ की विजन्स आने लगे थे। विलियम की वाइफ तो पूरी तरीके से शैतान बन चुकी थी, इसीलिए अब कैप्टन विलियम और बाकी एस्ट्रोनॉट से मिलकर ये बताते हैं कि उनके साथ हो क्या रहा है। विलियम को जब पता चला कि वो पावर कोर अपने आप ही एक्टिवेट हुआ था, तब वो सभी को बताता है कि पावर कोर इस तरीके से अपने आप ट्रिगर नहीं हो सकता, जरूर इस पावर कोर को किसी खतरनाक चीज ने हिट किया होगा जिससे कि ये वापस एक्टिवेट हो गया। पर वो चीज क्या थी विलियम को भी इस बारे में पता नहीं होता। विलियम सिर्फ इतना बताता है कि उन्हें जस्टिन पर नजर रखनी होगी, क्योंकि जस्टिन उस पावर कोर द्वारा बनाई गई एक अलग ही डायमेंशन में जाकर आया है, जहां पर अजीब तरीके की डार्क शक्तियां मौजूद हो सकती हैं। शायद से विलियम का अंदाजा एकदम सही निकलता है, क्योंकि अब उस डार्क एनर्जी ने जस्टिन के पूरी बॉडी को कंट्रोल कर लिया था, जो कि अंदर घुसने की बहुत कोशिश कर रही थी। पर अब इतना ज्यादा टॉर्चर होने के बाद जस्टिन अब सहन नहीं कर सकता था। वो तो अपने बाकी एस्ट्रोनॉट्स को अलविदा कह देता है और एयरलॉक चेंबर में चले जाता है। हालांकि एलेक्सा और बाकी लोग जस्टिन को ये करने से रोक रहे थे, पर अब जस्टिन ने ये डिसीजन ले लिया होता है। उसने तो एयरलॉक चेंबर का प्रेशर हटा दिया और बिना स्पेस सूट के अंतरिक्ष में चला गया। देखते ही देखते जस्टिन मरने लगा था, पर कैप्टन सही समय पर बाहर निकलकर जस्टिन को अंदर खींच लेते हैं, जिससे कि जस्टिन की जान बाल बाल बची थी। जस्टिन की रिकवरी के लिए एस्ट्रोनॉट्स ने तुरंत उसे स्लीपिंग चैम्बर में डाल दिया था, लेकिन अब देखने पर ऐसा लग रहा था कि अब उस डार्क टेक्नोलॉजी ने विलियम के ऊपर कब्जा कर लिया है। विलियम का बिहेवियर भी कुछ शैतानों वाला लग रहा था, क्योंकि अब तो वो बाकी एस्ट्रोनॉट से काफी अजीब तरीके से बात कर रहा था।
अब हमें यहाँ पर केविन नाम का एस्ट्रोनॉट कैप्टन से कुछ बातें करते हुए दिखाया जाता है। केविन ने बताया कि जब उसे इवेंट होराइजन स्पेसक्राफ्ट से वो मैसेज मिला, तब उसने काफ़ी ज़्यादा एनालाइज किया और उस मैसेज का असली मतलब ये होता है कि तुम अब नर्क से बच कर दिखाओ। कैप्टन को कहीं ना कहीं खतरे की भनक हो चुकी थी, इसीलिए वो सारे अलर्ट सिस्टम एक्टिवेट करने के लिए चला जाता है। अब हमें एलेक्सा और उसके साथी टीममेट को दिखाया जाता है जो कि कैमरा रिकॉर्डिंग्स को और अच्छे से रेक्टिफाई कर रही थी, पर फाइनल रिजल्ट निकलने के बाद वो दोनों बहुत ही ज्यादा शॉक रह जाती हैं, क्योंकि उन्होंने देखा कि वो सारे पुराने एस्ट्रोनॉट जो इवेंट होराइजन में पहली बार आए थे, उन्होंने जब पावर कोर को एक्टिवेट किया तब एक भयानक रेडिएशन निकलने की वजह से वो सब एक दूसरे को ही मारने लगे थे, जैसे कि उन एस्ट्रोनॉट्स के ऊपर भूत सवार हो चुका हो। और अब ये फुटेज कैप्टन और बाकी क्रू मेंबर्स को दिखाने के बाद कैप्टन ने डिसाइड किया कि वो इवेंट होराइजन से सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके यहाँ से तुरंत निकल जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ हमें एलेक्सा को दिखाया जा रहा था, जिसे कि लगातार अपने घायल हुए बेटे के हेलुसिनेशंस आ रहे थे और वो उसके पीछे चली जा रही थी। दरअसल ये सारी चीजें वही डार्क एंटिटी कर रही होती है जो धीरे धीरे सभी एस्ट्रोनॉट्स की जान लेना चाहती थी। अब एलेक्सा उसी डार्क एंटिटी को फॉलो करते हुए एक ऐसी जगह पर आ गई थी जो बहुत ही ऊंचाई पर मौजूद होती है। एलेक्सा को जरा भी अंदाजा नहीं होता और वो उतनी ऊंचाई से डायरेक्टली नीचे गिर गई थी, जिससे एलेक्सा की बहुत ही बुरी तरीके से मौत हो जाती है। विलियम को जब ये बात पता चली कि सारे एस्ट्रोनॉट इवेंट होराइजन को डिस्ट्रॉय करके अपने स्पेसशिप से निकलना चाहते हैं, तब विलियम पूरी तरीके से पागल हो चुका था, क्योंकि जिस स्पेसक्राफ्ट को उसने कई सालों की मेहनत से बनाया था वो इस तरीके से अपनी मेहनत जाया नहीं जाने देने वाला था। और तो और अब विलियम के ऊपर उस डार्क एंटिटी ने कंट्रोल कर लिया होता है। विलियम को भी लगातार अपनी मरी हुई वाइफ के हेलुसिनेशंस आने लगे थे। वो तो उसके पास जाकर अपनी वाइफ से माफी भी मांगता है। ये सारी चीजें विलियम की एक सोच थी। इन सारी इमेजिनेशंस में ये पता चला कि विलियम की वाइफ ने अकेलेपन को दूर करने के लिए अपनी जान ले ली। अब यहाँ उस डार्क एंटिटी के कहने पर विलियम अपनी दोनों आंखें ही निकाल कर फेंक देता है, जिससे कि अब विलियम का चेहरा काफी ज्यादा खतरनाक हो चुका था। इसी तरीके से एकदम आउट ऑफ कंट्रोल होकर विलियम अब डायरेक्टली उस कनेक्शन के पास चला जाता है जो कि दूसरे स्पेसशिप को इवेंट होराइजन से जोड़ता था। और अब विलियम ने एक बॉम्ब को एक्टिवेट करके उस दूसरे स्पेसशिप में फेंक दिया होता है, जिससे कि स्पेसशिप देखते ही देखते डिस्ट्रॉय हो चुका था। विलियम ने ऐसा इसीलिए किया था ताकि कैप्टन और बाकी एस्ट्रोनॉट स्पेसशिप से यहाँ से बाहर ना जा सकें। और अब विलियम एक एक करके बाकी एस्ट्रोनॉट को मारता रहता है। कैप्टन कैसे भी करके अपने साथियों को बचाकर एक सेफ जगह पर लेकर जा रहे थे, पर अब विलियम एकदम आउट ऑफ कंट्रोल होकर जब एक एस्ट्रोनॉट की तरफ वार करता है, तब उस गोली के इफेक्ट की वजह से दीवार में बड़ा सा छेद हो गया था, जिससे कि चैम्बर में मौजूद सारी चीजें अंतरिक्ष के बाहर खींची चली जा रही थी। डॉक्टर विलियम भी खुद को संभाल नहीं पाते और अंतरिक्ष के अंदर चले जाते हैं, यानी कि उनके साथ बुरे काम का बुरा नतीजा हुआ। अब स्पेसशिप में कैप्टन कूपर और लिया ही बचे थे।
जिन्हें कि यहाँ से तुरंत ही निकलना होगा। कैप्टन ने उन्हें याद दिलाया कि इवेंट होराइजन के दो कंपार्टमेंट हैं, इसीलिए उन्हें बीच वाले कंपार्टमेंट को डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा जिससे कि वो स्पेसशिप से अलग हो जाएं। कैप्टन लिया और कूपर को उस दूसरे कंपार्टमेंट में जाने के लिए कहते हैं और कैप्टन पीछे से उन्हें प्रोटेक्ट करते हुए उनकी तरफ बढ़ेंगे। कूपर और लिया तो कैसे भी आगे चले गए थे, पर अब कैप्टन को हेलुसिनेशन होने लग जाते हैं कि उनका ही मरा हुआ सिपाही विलियम के रूप में उनके ऊपर हमला कर रहा है। कैप्टन उसके हमले से बचते हुए एक सेफ जगह पर आकर छुप गए थे और अब तो उस कंपार्टमेंट का दरवाजा भी बंद हो चुका होता है। कैप्टन ने देखा कि वो उसी जगह पर पहुंच गए हैं जहां पर वो पावर कोर मौजूद होता है और अब उस पावर कोर में से विलियम की डेड बॉडी निकल कर आती है। विलियम जो कि उस डार्क एंटिटी के कंट्रोल में होता है, वो कह रहा था कि स्पेसशिप ने मुझे बाहर निकलने से पहले ही अंदर खींच लिया, यानी कि अब मैं कभी मर नहीं सकता। वो डार्क एंटिटी कैप्टन को लगातार विजन्स दिखा रही थी उसके मरे हुए साथियों का, जिन्हें कि नर्क में बुरी तरीके से सजा दी जा रही है। यहाँ कैप्टन को पता चल गया था कि वो अब बच नहीं सकता और तो और विलियम ने पावर कोर को पूरी तरीके से एक्टिवेट कर दिया था। इसीलिए अब कैप्टन ये डिसाइड करते हैं कि वो उस चैम्बर के बीच वाले हिस्से को ब्लास्ट कर देंगे और कूपर और लिया की जान बचा लेंगे। कैप्टन तुरंत उस बॉम्ब का बटन दबा देते हैं, जिससे कि एक बड़ा सा धमाका हुआ और वो स्पेसशिप दो कंपार्टमेंट में बट गई। लिया और कूपर इवेंट होराइजन के एक टुकड़े से कहीं दूर चले जाते हैं और कैप्टन और विलियम जिस कंपार्टमेंट में मौजूद थे वो अब डायरेक्टली वॉर्म होल के अंदर चला गया था, यानी कि अब कैप्टन के साथ साथ विलियम भी अब नहीं रहा। लिया और कूपर जो कि अब नेपच्यून प्लेनेट से काफी दूर आ चुके थे, उनके पास कई समय बाद रेस्क्यू टीम मदद करने के लिए आ जाती है। लेकिन लिया ने जैसे ही रेस्क्यू टीम वालों का चेहरा देखा, तब उसके अंदर विलियम बिना आंखों के मौजूद होता है। लिया ये देखकर बहुत ही ज्यादा डर गई थी, पर बाद में उसे पता चला कि ये तो सिर्फ उसका एक डरावना सपना था, बल्कि उसे और कूपर को एक असली टीम ने बचा लिया होता है। यानी कि वो दोनों इवेंट होराइजन से कलेक्ट किए गए सारे इन्फॉर्मेशन को अर्थ पर लेके जाकर शेयर कर सकते थे। और इसी तरीके से हमारी ये साइंस फिक्शन मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना, तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।